आप देखरें न्यूज शक्र मैं अभिसार शर्मा तो तमाम एक्जिट पोल्स ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की आधी ला दे जी हाँ एक्जिट पोल्स की माने तो अब हमें 23 तारीख का इंतजार भी करने की जरूत नहीं है क्योंकि बीजेपी की बल्ले बल्ले हो रही है मगर उससे पहले कुछ चीजें जो तत्यात्मक हैं जो फैक्शल हैं और आपको जानना बेहत जरूरी है नमबर एक क्या आप जानते हैं कि इन एक्जिट पोल्स में लगी दो ऐसी एजनसी हैं जो भारती जनता पार्टी के लिए ग्राउंड वर्क कर रही हैं समीनी काम कर रही हैं सबसे पहला कॉन्फिक्ट अफ इंट्रेस क्या आप जानते हैं कि इन में से एक एजनसी जिसने भारती जनता पार्टी को 300 से उपर सीटे दे दी ये एजनसी जो है ये एजनसी में जो पैसा लगा है सर्वे में वो 60 बजार का लगा है नमबर तीन कि आप जानते हैं कि समाचार चैनल्स को ये नसीहत दी गई थी कि विपक्ष को जो आप आंकडे दे रहे हैं उसे कम करके दिखाएं वो दबाव लगातार बनाया गया था और यही नहीं एक न्यूस चैनल जिसने भारती जनता पार्टी को 180 सीटे दी थी उन पर दबाव इस कदर बढ़ा कि उन्होंने बाद में इस आंकडे को ढ़ाई सो के पास ला दिया ऐसे मैं आप खुद बताईए जब इतने सारे विरूदा भास मौजूद हैं तो हम एक्जिट पोल्स पर विश्वास क्यों करें मगर न्यूस शक्रम सिर्फ एक्जिट पोल्स के बारे में नहीं है दोस्तों इस से पहले मैंने मोधी सेरकार के कामकाज की पिछले 5 साल की जो समीक्षा है उसका लेखा जो का आपके सामने बार बार प्रस्तुत किया है आज मैं सिर्फ पिछले एक हफ़ते में क्या हुआ और इसका परिणाम आने वाले दिनों में क्या पड़ेगा वो आपको बताने वाला हूँ आप जानते हैं कि पनारस में वोटिंग के यानि कि जो आखरी चैरन में जो चुनाव हुए उन में वोटिंग से एक दिन पहले प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी केदारनात में मौझूद थे जी हां केदारनात में मौझूद थे और न्यूस चैनल्स उनके एक एक लमहे को इस तरह से दिखा रहा था एक एक लमहे को मेरे हिसाब से दोस्तों ये साफ तोर पर आचार सहिता का उलंगन है और प्रधान मंत्री ने ऐसा पहली बार नहीं की आपको याद होगा इससे पहले जब विधान सभा चुनाव हुए थे तो प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी नेपाल पहुँच गय थे और वहाँ पर भी उन्होंने मंदिरों का दौरा किया था मैंने अपने एक शो में बताया था कि मंदिर प्रशासन ने कहा था कि हम यहां से लाइव नहीं कर सकते मगर प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी के कारयले ने दभाव बनाया और मजबूरी में नेपाल के उस मंदिर से लाइव हुआ वो भी कब जबकी विधान सवा चुनावों में वोटिंग हो रही थी चुनाव आयोग पूरी तरह से सोया हुआ है मगर केदारनाथ में जब प्रधान मंत्री मौजूद है तो मैं इन तस्वीरों पर अपनी टिपपणी रखता चाहूँगा सबसे पहले प्रधान मंत्री का ये वीडियो देखिए प्रधान मंत्री ध्यान कर रहे हैं मगर क्यामराज के लिए पहले आप देखिएगा कि वो चश्मा पहनते हैं और चश्मे में ही वो ध्यान कर रहे हैं, मेडिटेशन कर रहे हैं कुछ देर बाद ये चश्मा भी उतर जाता है वा मोदी जीवा यही नहीं दोस्तों, अब ये तस्वीर देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रधान मंत्री जो हैं शीष जुखाए नमन कर रहे हैं और अगर आप ध्यान से इस तस्वीर में देखिए तो आपको एक कैमरमेन दिखाई देता है गर्ब ग्रह में वो प्रधान मंत्री की सामने की तस्वीर ले रहा है मेरा सीधा सवाल जो धार्मिक लोग इस सकारक्रम को देख रहे हैं कल्पना कीजे अगर प्रधान मंत्री की जगा राहुल गांधी होते अर्विंद के जिवाल होते कोई और विपक्ष के नेता होते मायावती अखिलेश यादव होते तब मीडिया में किस तरह का बवाल मच जाता क्या गर्ब ग्रह में कोई कैमरमन इस तरह से खड़े हो सकता है बताईए क्या ऐसा हो सकता है मगर प्रधान मंत्री की तस्वीर लेने के लिए ये कैमरमन वहाँ पर खड़ा हुआ अब ये तस्वीर देखिए प्रधान मंत्री के पीछे केदारनात मंदिर है और कैमरस की तरफ प्रधान मंत्री जो है वो नमो कर रहे है मैं जानता हूँ आप लोगों में से कुछ लोग कहेंगे कि प्रधान मंत्री सुर्य नमस्कार कर रहे है तो मित्रों मैं आपको बता दूँ कि केदारनात मंदिर की जो एक बहुती विशेश बात ये है कि उसकी जो सनरचना है या उसका जो लोकेशन है वो उत्तर दक्षण है यानि कि दक्षण में स्थितिये मंदिर है प्रधान मंत्री जो अपना शीश जुका रहे हैं या नमस्कार कर रहे हैं वो उत्तर की तरफ कर रहे हैं, अब उत्तर से तो सूरज नहीं निकलता, न उत्तर में डूपता है, वो तो कहां से उदै होता है, पूर्व से और फिर पश्चिम में जाकर वास्त होता है, तो प्रधान मंत्री क्या एक बार फिर कैमरास के लिए शीष जुका रहे थे? यही नहीं दोस्तों, प्रधान मंत्री का कैमरा प्रेम एक बार फिर इस वीडियो के जरीय सामने आता है, प्रधान मंत्री के दारना जैसी पवित्र जगा पर हैं, मगर यहाँ पर हर-hर मोदी के नारे लग रहे हैं, आप खुद सुनिए, यही नहीं इस वीडियो में आप दे कर आए, आखिर ऐसी गुस्ताखी कौन कर सकता है मित्रों। दोस्तों, यह पूरी प्रक्रिया चलती रही, मगर उसको लेकर चुनाव आयोग ने अपनी आखें मुंद ली, और क्यों ना हो, क्योंकि चुनाव आयोग में इन दो शक्स ये तों, सुशील चंद्रा और सुनील अरोडा के चलते जो चल रहा है, इस से पहले कभी नहीं हुआ। चुनाव आयोग के अंदर बगावज जैसी स्थिती पैदा नहीं हुई, मैं क्यों कह रहा हूँ बगावज, क्योंकि इन में से एक चुनाव आयोग अशोक लवासा, बार बार, प्रधान मंत्री, अमिट शा जिस तरह से कैंपेनिंग कर रहे हैं, उस पर आपत्यां दर्ज कर रहे हैं, मगर क्या आप जानते हैं, अशोक लवासा जो भी बात कह रहे हैं, उस आपत्य को दर्ज तक नहीं किया जा रहा है, नतीजा ये हुआ कि अशोक लवासा ने धमकी दे डाली, कि आगे से मैं किसी चुनाव आयोग की मीटिंग में भाग नहीं लूँगा यहीं नहीं उन्होंने का कि अगर आप मेरी आपत्ती को दर्ज नहीं करेंगे तो मैं वेकल्पिक उपाय करूँगा यानि कि हो सकता है वो अदालत जाएं दरसल अशोक लवासा ने जो मुद्दा उठाया है वो अपने किया था जिसका नाम था इंदरा की गलती मोदी ने दोहराई जी हाँ और मैंने आपको बताया था कि जो गलती प्रधान मंत्री से हो गई है वो इंदरा गांधी से भी गंभीर है जो मुद्दा में आपके सामने लेकर आया हूँ अपने आप में बहुत गंभीर है दोस्तों वो ये कि जस तरह से इंद्रा गांधी की सदसिता इलाबाद हाई कोट में खारिज कर दी थी वही अपराद, वही गलती संभवता प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कर दी है सबसे पहले तुम्हें आपको बताना चाहूँगा कि चुनाव आचार सहिता क्या होता है जो इस वक आपके स्क्रीन्स पर है चुनाव आचार सहिता ये कहता है कि मंत्री गण अपना राजनीतिक काम अपने आधिकारिक काम के साथ नहीं मिलाएंगे दोनों में एक तरह से सामावेश नहीं होगा नाहीं चुनावी काम के लिए आधिकारिक मशिनरी का दुरुबयोग होगा दोस्तों स्क्रोल एक डिजिटल प्लाटफॉर्म में स्क्रोल वो एक खबर लेकर आया है जो बहुत कमभीर है जिस पर आपको खौर करना होगा स्क्रोल के मताबिक उन्होंने एक एमेल लेखा है और यह एमेल किस ने लिखा है यह एमेल लिखा है पिंकी कपूर ने जो की नेती आयोग की एक अधिकारी है यह उन्होंने तमाम मुख्य सचिबू, पुडिचेवरी, चंडिकर्ड और तमाम जो आडमिनिस्ट्रेटर्स हैं उन्हें लिखा है और यह तब लिखा गया है दोस्तों जबकी इमेल क्या कहता है मैं आपको बताना चाहूंगा अंग्रेशी में है आप देखिए The Honorable Prime Minister is likely to visit UT's Union Territories very shortly The Prime Minister's office has desired a write-up on the following by 2 p.m. tomorrow evening which is 9-4-2019 on the following प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कल 2 बजे तक 9-4-2019 यानि 9 अप्रेल तक 2 बजे तक इन मुद्दों पर एक write-ups चाहते हैं कौनसे write-ups चाहते हैं वो Highlights and important features of UT's, historical, local heroes, cultural, religious, economic तमाम चीज़े तो यह कोई और नहीं बलकि Pinky Kapoor मान रही है इसके अलावा 31 मार्ज को गोंधिया की collector कादंबरी बलखावाड जो है उन्हों वो नीती आयोग को जवाब भी देती हैं और जो वो जवाब देती हैं दोस्तों किस subject के साथ देती हैं वो भी देखें राइट अप इन्फरमेशन फॉर गोंधिया डिस्ट्रिक फॉर प्राइम मिनिस्टर्स आफिस और मुझे आपको बताने की जरुत नहीं कि उसके बाद प्रधान मंत्री नरेंडर मोधी ने गोंधिया में राली की थी साफ तोर पर सरकारी मशिनरी का दुरुपयोग हुआ है अब शुनाव आचार सहिता का अगर आपने उलंगन किया है देखिए शुनाव आयोक के पास अपनी कोई बहुत जादा ताकत नहीं होती है लिहाजा वो ज्यादा से ज्यादा प्रधान मंत्री को जो है उनको एक उन जिन्दा कर सकता है चालीज से सतर घंटों तक उनकी कैमपेणिंग पर रोक लगा सकता है हाला कि वो भी नहीं कर रहा है लगातार वो सेना का मुद्दा उठा रहे हैं और चुनाव आयोक उस पर पूरी तरह से खामोश है मगर प्रधान मंत्री के लिए मुश्किल कहां से प यांais यह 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 इन्गे रेंएट कर थे नेलगें डाता है किया है यह यह आलन उदॉस्टों इसकाल आपटी क्या किया है यह इसकाल सक्ता थिय्oses स्क्रेशकर अब करक्वीज के थारीज के अ गैं hat थरौन कीया है मुश्टों यह किया है इन गया सबरॉसक इन आप। न in connection with such elections and the decisions of doubts and disputes arising out of or in connection for such elections. दोस्तों, दिक्कत ये थी कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से पहले महूम इंदरा गांधी ने इसी आक्ट का उलंगन किया था. सबसे पहले देखिए चंदॉली में क्या हुआ, चंदॉली में दोस्तों, हुआ ये कि दलितों के गाउं में जाकर बाकाइदा बीजेपी के कारकरताओं ने उन्हें 500 रुपे दिये और जबरन उनकी उंगलियों पर जैसे आप देख सकते हैं मेरी उंगली में, वोटिंग की सियाही लगी हुई है, जबरन उनकी उंगली में सियाही लगा दी गई ताकि वोट न दे पाएं, जी हाँ, भारती जनता पार्टी के संसकारी कारकरता ऐसे कर रहे हैं, अब सुनियें शंदॉली की ये निवासी क्य कितना पैसा था, अब ये एक दलित बाहुल गाउं था, अब देखिये गोरकपुर में क्या हो रहा है, यहाँ पर एक बूत के अंदर मुसल्मानों को खदेड के भागाया गया, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि प्रजात अंत्र कितना था, इतना बड़ा धकोसला हो जाता है, प्रजात अंत्र कितना कमजोर हो जाता है, दोस्तों आज इस कारक्रम में जो मैं आपको तमाम बाते बता रहा हूँ न, ये बानगी है कि अगले पाथ सालों में क्या होने वाला है, अगर भारती जनता पार्टी उसी मजबूती के साथ उ क्योंकि नफरत को, तबाव को, ताकत को कहीं न कहीं जायस कर दिया गया है, इस तरह के ताकत के बेजा इस्तमाल को जायस कर दिया गया है, और यहां तक मीडिया की बात है दोस्तों, अब मैं आपको ये दो वीडियोज बताने वाला हूँ, मीडिया, बीजेपी के अध्यक् देखिए ये पत्रकार किस तरह से अमिट शाह की चाटुकार इता कर रहा था और अमिट शाह ने इने कैसे लताड़ा पहले आप ये देखिए अमिशा जी से हम बात करने ही कुशिश करेंगे अमिशा जी हिंदी ख़वर पर लाई मौझूद है अमिशा जी हिंदी ख़वर बहुत स्वागत है अब की बार किसकी सरकार हमारी बागपा की सरकार बनेगी मोधी जी प्रधान बनेगी अब की बार तीन सो पर अब ये दूसरा वीडियो देखे याँ पर इस पत्रकार ने थोड़ी सी हिम्मत कर दी अमिश्या से सवाल पूछने की कि पश्यमंगाल में क्या हो रहा है और इसके साथ क्या बरताफ किया गया ये भी आप देखे अध्याग जी आप गोरखपुर आये हैं और गोरखपुर में आप रोड़ सो कर रहे हैं लेकिन बवाल जो मचा हुआ है वो बंगाल में मचा हुआ है लेकिन चर्चा बंगाल की है जहां बहुत बवाल मचा हुआ है आप गोरखपुर के बारे में बात करें इसलिए बुला है आपको आपने देखा ये पत्रकार एक बड़े न्यूस चैनल होने के बावजूद इसका चेहरा किस तरह से उतर गया था किस तरह से सहम गया था ये हालत है मीडिया की ये दबाव है पत्रकार जो सामना करता है सत्ता के सामने और सत्ता से सवाल पूछना कितना मुश्किल हो गया है और आप अंदाजा लगाई अगले पांच सालों में अगर एक्जिट पोल्स वाली स्थिती हकीकत में बदल गई तो क्या होने वाला है दोस्तों मैंने आपको ये भी बताया कि नफरत को किस तरह से जायस किया गया है अब मैं आपको एक ट्वीट दिखाना चाहता हूँ ये ट्वीट है एक टेलिविशन पत्रकार का आप देखी ये क्या कह रही है ये कह रही है क्या समय आ गया है इमपॉसिबल तो हाव एक सिविलाइस पोलिटिकल डिबेट इवन विद यूर फैमिली यानि कि आप अपने परिवार के साथ भी एक सब भी राजनीतिक समबाद नहीं कर सकते मेरे पिता ने मुझे खान मार्केट गैंग बताया और फोन रख दिया दोस्तों खान मार्केट गैंग का इस्तमाल किस ने किया था क्या मुझे आपको बताने की जरूरत है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने परिवारों में इसकदर खटास बढ़ गई है इस तरह की खाईया बढ़ गई है कि बाप बेटी तक को नहीं बख्ष रहा है भाई भाई में दोराव है अब आपको सोचना है कि अगले पांच साल यही राजनीतिक शक्ती अगर लौट कर आती है तो हमारे परिवारों पर हमारे बच्चों पर क्या असर पढ़ने वाला है सोचना आपको है और यकीन मानिये दोस्तों एक्जिट पोल्स में जो दिखाये जा रहा है उन तमाम विरोधा भासों के बावजूद मेरा यह मानना है कि हो सकता है कि 23 तारीक को भारती जनता पार्टी अपने दम पर सरकार बना ले क्यों? क्योंकि जब आपकी नसों में नफरत भर दी जाए जब आपकी नसों में एक विक्टिम होड सिंड्रोम भर दिया जाए यानि कि आप पीड़त है एक काल्पनिक डर पैदा कर दिया जाए तो ऐसा ही होता है तब आप एक शक्स को मसीहा के तोर पर देखते है तब आप एक शक्स की तरफ बार बार देखकर कहते हैं कि यही वक्ती जो है मुझे मेरे काल्पनिक डर से बचा सकता है यह काल्पनिक डर आपको मुबारक मगर यकीन मानिये दोस्तों इसकी कीमत आज नहीं तो कल देश जरूर चुकाएगा मगर न्यूस शक्र में हम अपने दायत उसे पीछे नहीं हटने वाले हैं यह तमाम मुद्दे आपके सामने हम लाते रहेंगे बे लाग, बे खौफ, बे जिजक अब हिसार शर्मा को दीजे अजासत आप सबसे अपील किसे लाइक और शेयर करें और न्यूस क्लिक के इस चानल को सबस्क्राइब करें नमस्कार